Hello students, इस वीडियो में solve करते हैं, पहला question, find the distance between the point this and this, दो point दिया वाया और हमें दो point के बीच में distance निकालना है, काफी basic सा question है यह, ठीक है, यह दो point दिया वाया, a 7,13 and b 10,9, दोनों के बीच में distance निकालना है, तो हम distance formula use करेंगे, distance formula क्या होता है, x2-x1 का whole square, प्लस y2-y1 का whole square, यह होता है, दो point के बीच में distance निकालने के लिए formula, अच्छा, x2-x1 लिखें या x1-x2, इससे कोई फर्ग नहीं पढ़ता है, क्यों, क्योंकि ultimately उसका square हो जाएगा ना, तो कोई फर्ग नहीं पढ़ता है, तो यहाँ पर हो गया, हम कहीं से भी start कर लेंगे, 7-10 लिख लें या 10-7, तो हम लिखते हैं, 7-10 का whole square, plus 13-9 का whole square, तो ही क्या हो जाएगा, 7-10 हो गया, minus 3 का whole square, plus 13-9 हो गया, 4 का whole square, तो यह आ गया, minus 3 का whole square, 9 और 4 का square है 16, तो ही हो जाएगा, under root 25 और इसमें से आ जाएगा, सिर्फ 5, तो यह भी, दोनों point के बीच का distance निकल गया, 5 unit, यहाँ पर meter centimeter नहीं लिखेंगे, क्योंकि वो कुछ भी नहीं दिया आवा है, ठीक है, meter centimeter के terms में नहीं, simply number है, तो a b equal to 5 unit, ठीक है,